Hi, my name is Ashish Parashar. Welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, that is biotech and its application. Biotechnology के एप्लीकेशंस की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा वाइड वैरायटी के एप्लीकेशन हैं, जैसे कि डायग्नोस्टिक्स में। तो अगर बहुत सारी बीमारियां हैं उनको जो डायग्नोसिस है उसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है बायोटेक्नोलॉजिकल टेक्निक्स का। For example polymerase chain reaction जो मैंने आपको बताया था वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सारी बीमारियां उससे डिटेक्ट की जा सकती हैं। Genetically modified crop for agriculture. अब आपने देखा था जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया था तो वो एक्चुअली में सबसे बड़ा जो रीज़न था उसके पीछे यही थे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गन क्रॉप्स जो हैं उनका यूज़ किया गया था, हाइब्रिड वेराइटीज़ का यूज़ किया गया था। और प्लस हम ये भी कर सकते हैं कि एग्रीकल्चर में जो क्रॉप्स हैं उनको कुछ इस तरह से ग्रो करें कि एक ही फूड खा के हमको मैक्सिमम विटामिन और मिनरल्स सारे मिल जाएं जो उसमें ऑलरेडी प्रेजेंट नेचुरली नहीं थे। प्रोसेस्ड फूड, काफ़ी सारे ऐसे मटेरियल्स हैं उनको हम फूड की तरह यूज़ सक-, यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम एज अ फूड आगे यूज़ कर सकते हैं। बायो रेमेडीज़, बायो रेमेडीज़ में हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको बायो रेमेडीज़ में इंक्लूड किया जा सकता है। प्लस हेल्थ सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बायोटेक्नोलॉजी का किया जा सकता है और आज हो भी रहा है, जिसमें ट्रीटमेंट भी हो गया जो मैं आगे पढ़ाऊँगा। प्लस कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे इंपॉर्टेंस के लिए, जैसे इंसुलिन प्रोडक्शन हो गया। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका अल्ट्रा अल्ट्रा यूज़ होता है और बहुत ज़्यादा वाइड लेवल पे यूज़ होता है। वेस्ट ट्रीटमेंट में हम यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हैं जो हमारे वेस्ट ट्रीटमेंट में काफ़ी मदद कर सकते हैं। एनर्जी प्रोडक्शन में मदद की जा सकती है। एनर्जी प्रोड्यूस करने के काफ़ी अलग-अलग टाइप के तरीके होते हैं, वहाँ पे हम बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं। ये अलग-अलग वो सेक्टर हैं, कितना परसेंट कहाँ पे यूज़ हो रहा है, जिसमें आप देखोगे हेल्थ में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है बायोटेक्नोलॉजी और उनकी प्रोसेस का। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रिसर्च एरिया, जिसके अंदर बायोटेक्नोलॉजी को रिसर्च एरिया जो है, कुछ डिफाइंड रिसर्च एरियाज हैं, जैसे कैटलिस्ट। तो एक्चुअली में क्या करना है, बायोटेक का जो रिसर्च एरिया है कि हमको एक ऐसा कैटलिस्ट प्रोड्यूस करना है। कैटलिस्ट का क्या काम होता है, रिएक्शन को फास्ट कर देना। तो हमको एक ऐसा कैटलिस्ट प्रोवाइड करना है जो बेस्ट हो in the form of improved organism. Actually में क्या है, एक ऑर्गेनिज्म जो बायोटेक की मदद से हमने प्रोड्यूस किया है, ठीक है ना, इस ऑर्गेनिज्म को हमने बायोटेक्नोलॉजी की मदद से प्रोड्यूस किया है। तो ये क्या है, ये कैटलिस्ट है। जो भी एक्स वाई जेड, जैसे कि हम इससे इंसुलिन बनवा रहे हैं, तो इंसुलिन बनाना बहुत फास्ट करे और बहुत ज़्यादा करे तो हमारा ही फायदा है। दूसरा, ऑप्टिमम कंडीशन। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये तो एकदम सही है लेकिन इसको जिस बॉडी में भेजा जा रहा है वहाँ हम इसको मैनेज ही ना कर पाए और ये जाके काम ही ना कर पाए ठीक से। तो हमको ऑप्टिमम कंडीशंस का भी ध्यान रखना है ताकि ये कैटलिस्ट सबसे अच्छी तरीके से अच्छे तरीके से परफॉर्म करे। डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग यानी कि एक तरीके से लास्ट स्टेज होती है जहाँ पे फिनिशिंग, फिटिंग और ये सारी चीज़ें होती हैं। ना what is finishing and fitting, यानी कि वो लास्ट प्रोसेस जिसके बाद हम इसको प्रोडक्ट को मार्केट में उतारने वाले होते हैं। तो कुछ बेसिक चीज़ें रहती हैं, प्योरीफाई करना रहता है प्रोटीन को, ऑर्गेनिक कंपाउंड को, तो उसको हम डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में इंक्लूड करते हैं।
नेक्स्ट एप्लीकेशन अगर मैं बात करूं एग्रीकल्चर फील्ड में, तो एग्रीकल्चर फील्ड में तो बहुत ही ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं। फॉर एग्जांपल एग्रोकेमिकल बेस्ड। तो पहले एक्चुअली में क्या होता था, एग्रीकल्चर फर्टिलाइज़र डाला, ख़त्म, उसके बाद हमारे जो वे-, अ, जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वहीं ख़त्म हो जाती थी। तो ये कन्वेंशनल टेक्निक है। Organic agriculture and organic farming, अब हम क्या करेंगे, ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट्स हैं उनका यूज़ करेंगे और उसमें हम बायोटेक की मदद ले सकते हैं। ऐसी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करवाया जाए, मैन्योर वगैरह से मदद से हम जो एग्रीकल्चर है उसको काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनिक तरीके से बढ़ा सकते हैं। लास्ट, जब हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स को प्रोड्यूस करना चालू कर दें, ऐसे प्लांट्स जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड हों उनको हम प्रोड्यूस करना चालू कर दें, इनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जो ट्रांसजेनिक प्लांट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा सुपीरियर और फ़ायदेमंद होते हैं। तो इनको जो है, इनको मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा कि क्यों ट्रांसजेनिक प्लांट फ़ायदा देते हैं, क्या उनके बेनिफिट हो सकते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये इंट्रोडक्शन वीडियो था, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे एक बहुत ज़्यादा important topic, that is production of transgenic plants. अगर मैं इस टॉपिक की इंपॉर्टेंस की बात करूं तो ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि काफ़ी बार सेम क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट हुए हैं और कई बार तो ऐसा होता है कि लगातार तीन-तीन साल सेम क्वेश्चन आते हैं या उस सेम कॉन्सेप्ट के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। अगर मैं इस टॉपिक की बात करूं तो आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक हो जाए या फिर एग्रोबैक्टीरियम की इंपॉर्टेंस हो जाए या फिर मेलोडिजाइम के बारे में हो जाए, तो ये सारी चीज़ें आपसे बार-बार रिपीटेडली पूछी गई हैं। सवाल ये उठता है ये है क्या? मैं एकदम बेसिक से चालू करूंगा कि आपने आज तक इसके बारे में कुछ नहीं सुना है और एकदम अच्छे से समझाऊंगा कि जहां आपके एम्स लेवल के एआर सब क्लियर हो जाए। इसको हम एक कहानी की तरह समझते हैं। स्टार्टिंग विद द स्टोरी, क्या हुआ था, हमारे कुछ ऐसे प्लांट थे जिनका हमें नुकसान हो रहा था। नुकसान किस तरह से हो रहा था कि एक नेमाटोड है, नेमाटोड का नाम है मिलोडिगाइन इनकॉग्निशिया, ठीक है ना। तो मिलोडिगाइन इनकॉग्निशिया है, ये एक नेमाटोड है। ये जो रूट्स हैं, रूट्स किसकी, जैसे कि टोबैको प्लांट हो गया, सोयाबीन हो गया, ठीक है, टोमेटो हो गया, तो इन प्लांट्स की रूट्स को जाके वो कैप्चर करता था और उसको वो फिर बीमार करता था। उस प्लांट को क्या करता था, डिजीज करता था। ऑब्वियस सी बात है, प्लांट मर जाएगा क्योंकि रूट्स को इन्फेक्ट कर रहा है। साइंटिस्ट ने काफ़ी कोशिश की उस नेमेटोड को रोकने की, लेकिन फिर वो नहीं कर पा रहे थे। तब एक नए तरीके की टेक्निक निकाली गई, ठीक है। उस नए तरीके की टेक्निक में क्या किया गया कि उन्होंने जो पेड़ है, जैसे कि टोबैको प्लांट है, समझना इस बात को, ये बेस बनाता है आपकी समझ का। ये मान लीजिए वो टोबैको प्लांट है, ठीक है, ये वो टोबैको प्लांट है। इस टोबैको प्लांट में बार-बार ये नेमेटोड आके बीमारी फैला रहा था। हमने इसके जीन्स को बदल दिया। हमने क्या किया, इसके जीन्स में कुछ चेंजेस किए, कुछ फर्क किया।
और उसकी मदद से अब जो नया प्लांट है, अब जो नया प्लांट है, इस प्लांट को अब हमने क्या बोल दिया, ट्रांसजेनिक प्लांट। ट्रांसजेनिक मतलब समझ रहे हो ना, जीन इसके अब बदल चुके हैं, ट्रांसजेनिक प्लांट, ठीक है। तो अब ये जो प्लांट है, ये चलो मैं दूसरे कलर से बना देता हूं ताकि आप अच्छे से डिफ्रेंशिएट कर पाएं। अब ये जो प्लांट है ये ट्रांसजेनिक प्लांट है और अब इसको जो मेलोडिजाइम है वो बीमारी नहीं फैला पा रहा है, डिजीज नहीं दे पा रहा है। तो ये बहुत ही सिंपल सा मैकेनिज्म देखने से लग रहा होगा कि अरे यार कितनी जरा सी बात है, बस जीन्स अल्टर किए। लेकिन ये हुआ कैसे, ये जो मैं बता रहा हूं ना कि इसको ट्रांसजेनिक प्लांट बनाया, ये बनाया कैसे? क्योंकि अब ये वाला जो प्लांट है ना ये डिजीज रेजिस्टेंस है, इसमें किसी भी तरह की कोई बीमारी नहीं होगी। यानी कि अब ये प्लांट जो है वो डिजीज रेजिस्ट करेगा, बीमारी होने से रोकेगा, और मेलोडीजाइम अब इस प्लांट का कुछ भी नहीं कर सकता। ये चीज समझ में आई? ये है आपका आज के टॉपिक का बेसिक। और आपको एक और बात बताऊं, जो मैं कहानी के फॉर्म में इतना ईजीएस्ट बता रहा हूं, ये बहुत टफ कॉन्सेप्ट है, तो इसके लिए फोकस बहुत इंपॉर्टेंट है, फोकस बनाए रखना। Now again आगे हम बढ़ते हैं। अब अगला मेरा सवाल कि हमने इसके जीन्स में चेंजेस लाए कैसे। देखो क्या था, इसको जो एबिलिटी चाहिए थी, इसको एक्चुअली में क्या चाहिए था, जब हमने देखा कि वो क्या तरीका है जिससे कि नेमेटोड बीमारी फैला रहा है, हमने क्या देखा, वो कौन सा तरीका है जिससे नेमेटोड बीमारी फैला रहा है। हमने ये पाया कि जो नेमेटोड है वो एक्चुअली में एक, अब नेमेटोड का ऑब्वियस सी बात है उसका खुद का डीएनए होता होगा, ठीक है। ये किसकी बात चल रही है, मेलोडिजाइम इनकॉग्निशिया की, यानी कि ये वो पैथोजन है, ठीक है। तो हमने क्या देखा, पैथोजन का जो डीएनए है वो एक एमआरएनए बनाता है और वो जो एमआरएनए है वो आगे चल के प्रोटीन बनाता है, और ये जो प्रोटीन है यही प्रोटीन बीमारी फैलाता है। तो किसी भी तरीके से अगर हम ये प्रोटीन बनने से रोक लें तो ऑब्वियस सी बात है हम बीमारी भी रोक लेंगे। तो किसी भी तरीके से अगर हम ये प्रोटीन बनने से रोक लें तो बीमारी भी रोक लेंगे। हमने क्या किया, हमने इस स्टेप को यहां पे रोकने का फैसला किया कि कोई एक तरीके से हम इस स्टेप को यहां पे रोक दें। तो उसके लिए हमको क्या चाहिए होगा, ये जो एमआरएनए है, ये जो एमआरएनए है उसके अपोजिट सीक्वेंस का, देखो ध्यान से सुनो, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, एक बार में समझ में आएगा। ये एमआरएनए मैंने ये बना दिया, ये वाला एमआरएनए, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, मजा आ जाएगा पढ़ के। अब मुझे क्या करना है, मुझे इस एमआरएनए को आगे प्रोटीन बनाने से रोकना है। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर मैं इस एमआरएनए को एक और दूसरा हेलिक्स इसमें लगा दूं, एक और स्ट्रैंड इसमें लगा दूं, तो ये डबल स्ट्रैंड आरएनए बन जाएगा, और डबल स्ट्रैंड आरएनए कभी प्रोटीन नहीं बना सकता, ठीक है ना। तो हमने क्या किया, अपने जानकारी से, अपनी अकल लगा के, साइंटिस्ट की मदद से एक ऐसा एमआरएनए बनाया जो इसके साथ बॉन्ड कर सके।
और इसको यहीं पे रोक सके। ये कुछ ऐसा आप, आपने हनी ट्रैप वाले नाम सुने होंगे, जब आपने देखा होगा बहुत सारी मूवीज़ हैं उनमें यूज़ होता है। एक कोई गुंडा रहता है, उसको रोकने के लिए कोई हीरोइन को भेज देते हैं, फिर उसे गलत काम करने से रोकती है वो। तो ये कुछ उसी टाइप की चीज़ें हैं, बस फिल्मों के तरीके से समझ लो, नॉर्मल तरीके से समझ लो, साइंटिफिक तरीके से समझ लो, सब एक ही बात है। तो ये वो बीमारी करने वाला एमआरएनए है। हमने अपनी अपने जो सिंथेटिक लैब में सिंथेटिक तरीके से एक आरएनए बनाया और वो इसके साथ पेयर करेगा और इसको प्रोटीन बनाने से रोकेगा और प्लांट को बीमारी नहीं होगी। अब अगला ट्विस्ट, सर आपने ये जो एमआरएनए है, क्योंकि बनाना इजी है, हमको करना ही क्या है, न्यूक्लियोटाइड एक दूसरे से जोड़ने हैं। टफ काम क्या है, प्लांट के अंदर कैसे डालें, प्लांट के अंदर ये एमआरएनए बनवाए कैसे। अब इस स्टेप को समझते हैं। तो समझ में आया ना, दूसरी स्टेप समझ में आई। पहली में तो हम ट्रांसजेनिक प्लांट प्रोड्यूस किया था और दूसरी में हमने इस तरीके से रोका। अब हम आगे बढ़ रहे हैं कि हमने ये जो सिंथेटिक एमआरएनए बनाया है ये हमने कैसे उसके अंदर डाला। देखो क्या था, ये था वो प्लांट टोबैको का, ठीक है, ये रहा वो टोबैको का प्लांट जिसको वो बीमारी फैला रहा था। हमें ये रहा वो आरएनए जो इसके अंदर पहुंचाना है, लेकिन हम वो कौन-कौन से तरीके हैं जिनसे कर सकते हैं। तो आपने बायोटेक पढ़ा है, आपको पता होगा हम कौन सा तरीका अपनाते हैं, वेक्टर की मदद लेते हैं, ठीक है ना, वेक्टर की मदद लेते हैं। तो वेक्टर से कैसे, एक्चुअली में हमने एक ऐसा दूसरा बीमारी करने वाला जो बैक्टीरिया है, कौन सा बैक्टीरिया है, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, हमने इसका यूज लिया। और हमने क्या किया, हमने ये किया कि एक्चुअली में जैसे कि मान लो, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट है, मान लो ये रहा इसका प्लाज्मिड, ठीक है। अब प्लाज्मिड कहाँ होता है, जिन लोगों को नहीं पता उनको एकदम बेसिक से बता रहा हूं। ये रहा बैक्टीरिया एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियन, ये रहा इसका मेन डीएनए कंटेंट, ये रहा इसका प्लाज्मिड। तो हमने क्या किया, इसका मान लो प्लाज्मिड का ये वाला जो हिस्सा था वो एक बीमारी कॉज करता था, क्योंकि ये भी एक, अब ऑब्वियस सी बात है, जो डिजीज करने वाला बैक्टीरिया होगा हम उसी का यूज करेंगे। क्यों? क्योंकि हमें आगे जाके डिजीज करने वाले की खासियत क्या होती है बैक्टीरिया की, कि वो अंदर जाके अपना प्लाज्मिड छोड़ेगा और अंदर जाके सेमी ऑटोनॉमसली, सॉरी ऑटोनॉमस यानी खुद से ही रेप्लिकेशन करेगा। इसका जो डीएनए का रेप्लिकेशन है ये ना तो बैक्टीरिया के भरोसे है, ना हमारे ऑर्गेनिज्म जो जिसके अंदर ये जाएगा उसके भरोसे है। ये खुद ही रेप्लिकेट कर लेता है, यानी कि खुद ही आरएनए बना लेता है अपनी मर्जी से, बिना किसी की परमिशन के। हमको भी यही चाहिए ना। और इसी तरीके से ये बीमारी फैलाता था। तो जैसे आपने देखा होगा बेयर ग्रिल्स को, आपने कभी-कभी देखा होगा, आपने कई सारे ऐसे जानवर पकड़ने वालों को देखा होगा, वो क्या करते हैं, जैसे सांप है, सांप के अगर दांत तोड़ दिए जाएं तो क्या वो कुछ आपको हार्म पहुंचा सकता है? कुछ नहीं। ऐसे ही कई सारे ऑर्गेनिज्म हैं, कई सारे, जैसे बिच्छू है, बिच्छू का डंक निकाल दो, क्या वो आपको कोई हार्म पहुंचा सकता है? नहीं पहुंचा सकता। ऐसे ही ये वाला पोर्शन है, ये बीमारी फैला रहा है, अगर मैंने ये वाला पोर्शन हटा दिया, अगर मैंने ये वाला पोर्शन हटा दिया तो देखो ये कैसा दिखेगा।
अगर मैंने ये वाला पोर्शन हटा दिया और इस वाले पोर्शन की जगह, बहुत ध्यान से सुनना, बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है ये, अपने मर्जी का, अपने फायदे का, ये रहा मेरे फायदे वाला आरएनए, ये वाला आरएनए जो मुझे इसके अंदर भेजना है ताकि ये उस वाले एमआरएनए से कॉपी, जो डबल वो बॉन्ड बना ले, बॉन्ड बनाने के बाद वो उसको स्टेबल कर देगा और प्लांट को बीमारी होने से रोकेगा। तो ये मेरे पसंद का आरएनए। मैंने क्या किया, ये एरिया जहाँ पे ये बीमारी फैलाता था वो मैंने प्लाज्मिड से लिया। इसको टीआई प्लाज्मिड बोलते हैं बिकॉज ये जो है ये बीमारी फैलाता है क्राउन गॉल डिजीज, एक तरह का कैंसर होता है, और कैंसर को हम और क्या नाम देते हैं, ट्यूमर, इसीलिए इसको टीआई प्लाज्मिड बोल, बोला जाता है, ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। तो हमने इसका क्या किया, इस प्लाज्मिड का डंक निकाल लिया, इसके जहरीले दांत निकाल लिए, बीमारी करने वाला डीएनए निकाल लिया और क्या डाल दिया, हमारे काम का अच्छा वाला डीएनए। अब इसी एग्रोबैक्टीरियम को हम प्लांट के अंदर खुद ही डालेंगे, फिर ये प्लाज्मिड प्लांट के अंदर रूट्स में जाएगा और रूट्स में जाके जो, अब देखो फिर से मैं वही कहानी सुना रहा हूं, प्लाज्मिड रूट्स के अंदर जाएगा, ये रही रूट्स, ठीक है। तो इमेजिन करके चलो ये एक मोटा हिस्सा मैंने रूट का बना दिया, ये रूट का एक मोटा हिस्सा, यहां पे वही नेमाटोड का एमआरएनए आएगा। ये कौन सा एमआरएनए, जो बीमारी फैलाने वाला है, ये वो वाला एमआरएनए है। और अब हमने ऑलरेडी एग्रोबैक्टीरियम की मदद से अच्छा वाला एमआरएनए अंदर पहुंचा दिया। अब इन दोनों के बीच में पेयरिंग होगी। क्यों होगी पेयरिंग? क्योंकि ये इसको अपने साथ जोड़ लेगा और बोलेगा भाई चलो अपन डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लेते हैं, और फिर ये दोनों एक सिंगल इस टाइप का डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लेंगे और बीमारी नहीं होगी, बीमारी नहीं होगी, जो प्लांट है वो डिजीज फ्री रहेगा। मैं एक और बार डिक्टेट कर देता हूं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। स्टार्टिंग से बताता हूं। सबसे पहली कहानी थी हमारे पास, एक टोबैको का प्लांट था, टोबैको प्लांट में बार बार बीमारी कर रहा था। कौन कर रहा था? मेलोडिजाइन इनकॉग्निशिया, ठीक है। ये अब हमने क्या किया, हमने एक्चुअली में इस वाले नेमाटोड को रोकने का एक तरीका निकाला। तो हमने इसको प्रोटीन बनाने से रोका। प्रोटीन बनाने से कैसे रोका? इसका जो एमआरएनए है उसका जस्ट अपोजिट सीक्वेंस वाला आरएनए हमने खुद लैब में बनाया और टोबैको प्लांट के अंदर डाला, ताकि वो जैसे ये रूट्स में पहुंचेगा इसके एमआरएनए का और हमारे बनाए हुए एमआरएनए का डब वो बॉन्डिंग हो जाए और वो डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना ले, जैसा कि मैंने अभी बनाया था। अब हमारे पास अगली चुनौती ये थी कि हम उस अपने सिंथेटिक आरएनए को जो हमने लैब में बनाया वो अंदर कैसे पहुंचाएं। तो हमने मदद ली वेक्टर की। वेक्टर की मदद से हमने क्या किया, उसको आरएनए को अंदर पहुंचाया। कैसे? हमने वेक्टर लिया एग्रोबैक्टीरियम ट्यूबिफेशियन।
इसका जो प्लाज्मिड है वो किसी भी बॉडी के अंदर जाए खुद से रेप्लिकेट करता है। हमने इसी चीज़ का फ़ायदा उठाया और ये जो बीमारी करता था, ट्यूमर वाली बीमारी, वो वाले डीएनए निकाले, अपना अच्छा वाला डीएनए लगाया और रूट्स के अंदर डाल दिया। फिर जैसे ही उस डीएनए आरएनए बनाया, वो अच्छा वाला आरएनए था, उस अच्छे वाले आरएनए ने इस बुरे वाले आरएनए के साथ बॉन्ड बना लिया और डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना लिया और इसीलिए प्रोटीन नहीं बन पाया और प्लांट डिजीज फ्री रह गया। ये सारी नॉलेज आपकी सारी बुक्स में दी हुई है, सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। सवाल ये भी उठता है कि इस टेक्निक को, इस तरीके को हम क्या बोलते हैं? इस तरीके को हम आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक बोलते हैं। अगर आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक को और ज़्यादा डिटेल में समझना है तो वो अभी रहने देते हैं क्योंकि वो चीज़ों को और ज़्यादा कॉम्प्लिकेट कर देगा। लेकिन जितना आपको समझ में आया कहानी के फॉर्मेट में बेस्ट है। कोई इतना अच्छा स्लाइड नहीं है, कोई इतना अच्छा ऐसा टॉपिक नहीं है जो आपको सारी चीज़ें समझा सके। मैंने ये जितना भी है सब कुछ पढ़ा दिया है, एक भी सिंगल वर्ड छूटा नहीं है, सब कहानी के फॉर्मेट में बताया, सारी की सारी कहानी, ये सारी चीज़ें कंप्लीट हो चुकी हैं। ठीक है, डायग्राम अगेन सेम चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा था। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट जब हम ध्यान देते हैं तो हमने यही सेम चीज़ सोची कि क्यों ना हम इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट भी बनाएं, क्योंकि वो तो नेमेटोड रेजिस्टेंट हो। अच्छा, एक क्वेश्चन बच्चे मेरे से पूछते हैं कि सर हमने जो इतना मेहनत की एग्रोबैक्टीरियम के ऊपर, क्यों ना हम मिलोडिजाइम इनकॉग्निशिया के ही अंदर वो बुरा वाला डीएनए निकाल के अच्छा वाला डीएनए डाल दें। मैंने कहा बहुत अच्छी, बहुत अच्छा सवाल है, लेकिन आप एक चीज़ बताओ, इतने सारे नेमेटोड हैं दुनिया में, कौन सा वाला नेमेटोड किसको बीमारी करेगा ये कैसे पता चलेगा? ये फर्क है ना। तो ये बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, लेकिन बच्चे मेरे से पूछते हैं इसलिए मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट, इंसेक्ट रेजिस्टेंट प्लांट की अगर मैं बात करूं तो ये भी सेम कॉन्सेप्ट है। कोई एक इंसेक्ट है, बार बार आके प्लांट को उसकी लीव्स खा जाता है, प्लांट को खा जाता है, नुकसान होता है, तो ये उसे रोकने का तरीका है। रोकने का तरीका आप कैसे है, देखो समझो, बहुत अच्छा समझ में आएगा, एक बार में समझने वाली चीज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो क्या हुआ कि मान लो यहीं से ही देख लेते हैं, यहाँ पे उतना अच्छा नहीं है, इसको बाद में समझेंगे। ये रहा वो प्लांट, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना, एक बार में समझ में आएगा। ये रही इसकी लीव्स, इंसेक्ट आया और इंसेक्ट ने इसकी लीव्स पे अटैक कर दिया, ठीक है। इंसेक्ट आया और इंसेक्ट ने इसकी लीव्स पे अटैक कर दिया, उसको खा लिया। तो अब देखो होगा क्या, एक्चुअली में ये जो प्लांट था ये नॉर्मल प्लांट नहीं था। कौन सा प्लांट था? Transgenic plant. कौन सा प्लांट था? Transgenic plant. और इसके अंदर स्पेशल टाइप के टॉक्सिन थे, प्लांट के अंदर स्पेशल टाइप के टॉक्सिन थे। टॉक्सिन क्या होता है? हार्मफुल केमिकल्स होते हैं। तो वो टॉक्सिन क्या करेंगे, वो एक्चुअली में अब इसकी मैं क्या कर रहा हूं, इसके बॉडी के अंदर के स्ट्रक्चर बना रहा हूं। तो इसके बॉडी के अंदर एक गट होगी, गट यानी कि इसका इंटेस्टाइन। तो एक्चुअली में क्या होता है, ये जो टॉक्सिन है ये इसके इंटेस्टाइन में जाके ऐसे बाइंड हो जाते हैं, ये इसके इंटेस्टाइन में जाके ऐसे बाइंड हो जाते हैं। उसके बाद ये परफोरेशन कॉज करते हैं, जैसे कि टाइफॉइड आपकी बॉडी में करता है ना परफोरेशन, ऐसे ये छेद कर देते हैं इंटेस्टाइन में। किसके इंटेस्टाइन में? जो इंसेक्ट इसको खाएगा। तो ये इसी तरह से इस इंसेक्ट को जान से मार डालेंगे। अब ये हमने निकाला किससे, ये जो टॉक्सिन है ये हमने बनाया किससे? उस बैक्टीरिया का नाम है बेसिलस थुरिंजिएंसिस, ठीक है। सवाल अगला ये उठता है कि क्यों ये टॉक्सिन उसी ऑर्गेनिज्म को नहीं मारता जिससे हमने इसे निकाला है? इसका आंसर है क्योंकि ये एक तरह का प्रोटॉक्सिन है। प्रोटॉक्सिन का मतलब क्या होता है? प्रो, प्रो मतलब क्या होता है? बिफोर टॉक्सिन। बिफोर मतलब क्या कि एक्चुअली में ये इनएक्टिव टॉक्सिन है, एक्टिव नहीं है। तो एक्टिव कब होगा सर? एक्टिव तब होगा जब अल्कलाइन पीएच में जाएगा। देखो पूरे इसकी बॉडी में नॉर्मल था, जैसे ही इंटेस्टाइन में गया, इंटेस्टाइन में आपको पता है कैसा पीएच होता है, अल्कलाइन। जब अल्कलाइन पीएच में जाएगा तो ऐसा समझो कि मान लो इसके अंदर ऊपर एक कोट है, ठीक है ना, ये प्रोटोटॉक्सिन कैसा है, मान लो ये है, ये कोट है और इसके अंदर असली टॉक्सिन है, इसके अंदर क्या है, ये असली टॉक्सिन है। अब जब अल्कलाइन पीएच आप इसके ऊपर या अल्कलाइन कोई चीज इसके ऊपर डालोगे तो ये जो वॉल है ये फिर डिसॉल्व हो जाएगी और फिर टॉक्सिन एक्सपोज हो जाएगा और ऑर्गेनिज्म को मार डालेगा। ये है मैकेनिज्म, और इसीलिए बोला जाता है कि ये प्रोटॉ-, प्रोटॉक्सिन की तरह वर्क करता है, इनएक्टिवेटेड टॉक्सिन की तरह वर्क करता है। जब कोई इंसेक्ट इसको इंजेस्ट करेगा, alkaline pH, again acidic pH tick करके मत आ जाना, अल्कलाइन पीएच के प्रेजेंस में ये जो ऊपर का वॉल है वो डिसॉल्व हो जाएगी, टॉक्सिन रिलीज होगा, वॉल्स में छेद कर देगा, ऑर्गेनिज्म डेथ हो जाएगी। ये वो तरीका है जिसकी मदद से हमने जो बैक्टीरिया लिया, बैक्टीरिया से डीएनए निकाला, उसका, उसका जो डीएनए है वो क्लोनिंग की मदद से फिर हमने जो प्लांट था उसके साथ टिश्यू कल्चर करवाया और वो एक प्लांट बनाया। ये वही ट्रांसजेनिक प्लांट है जिसकी पत्तियां इसने खाने की हिम्मत की थी। तो ये समझ में आया ना, ये सेम वही सिमिलर स्टेप्स हैं, ठीक है। और ये सारी चीजें जैसे कि BT cotton, soil bacterium, Bacillus thuringiensis, BT, इसमें क्या होता है, किल करता है कुछ स्पेशल इंसेक्ट को। अब जरा हम समझते हैं कौन-कौन से इंसेक्ट को, ठीक है। लेपिडोप्टेरन्स, कोलियोप्टेरन्स, डिप्टेरन्स, ये इंसेक्ट को जनरली ये टारगेट करता है। आसान तरीका एक जिंगल बताता हूं।
लाए टोबैको आर्मी में, ठीक है, आर्मी वो में वो लाए टोबैको आर्मी में काले बाबू, कोई ऑफेंड मत होना, काले बाबू देखो फुल मजा, ठीक है ना। तो ये सिंपल सा तरीका है, आपको इससे अच्छा मिले आप उससे अच्छा याद कर लेना। द चॉइस ऑफ जीन, कौन सा जीन हमको चॉइस करना है, कौन सा जीन हमको मैनिपुलेट करना है, ये हमेशा इस बात पे डिपेंड करता है कि क्रॉप कौन सी है और हमारा कौन सा पेस्ट टारगेट है। नेक्स्ट, बीटी जनरली जो कोड किया जाता है वो दो तरह के जीन्स है, एक क्राई वन ए सी और क्राई, एक्चुअली में ये जो सी आर वाई है ये वो क्राई जीन है जो ये टॉक्सिन कोड कर रहा था, ठीक है ना। Next, the gene C R Y A C और सी आर वाई वे, अब आपको क्या करना है, आपको इनके नाम याद रखने हैं, क्योंकि कई कई बार ये दे देते हैं cry one A C, cry two A B क्या काम करते हैं, कॉटन बॉलवॉर्म को रोकने का काम करते हैं, cry one A B corn borer को, ठीक है ना। तो ये सिर्फ ऐसे ही डायरेक्ट आ जाते हैं एमसीक्यू, तो आपको ये याद रखने हैं। Gene symbols usually small letter. अब ये जीन और एंजाइम के बीच में डिफरेंस बता रहा है कि अगर मान लो ये लिखा है और दूसरा आपका यहां पे एक्चुअली मैं क्राई का आंसर दिया, मैं डीएनए जो एनसीईआरटी में दिया है उसका बता रहा हूं। अगर ये चीज लिखी है कैसे फर्क करोगे, या फिर सी आर वाई और स्मॉल में सी आर वाई, ये कैसे डिफरेंशिएट करोगे। एंजाइम हमेशा कैपिटल लेटर में होगा प्लस आखिरी में उसके ए एस ई आएगा, ठीक है ना। एंजाइम पहचानने का तरीका, क्योंकि एनसीईआरटी में यही एग्जांपल इसलिए मैंने यही बताया। एंजाइम पहचानने का तरीका बहुत आसान होता है, क्योंकि एंजाइम क्या होता है हमेशा कैपिटल से चालू होता है और आखिरी में ए एस ई आता है, लेकिन जो जीन है वो स्मॉल से चालू होगा और ए एस ई उसके एंड में आना इंपॉर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट, ये वो तरीका है, ये वो मैकेनिज्म है जो मैं आपको समझा रहा था। अब एडवांटेजेस, क्या क्या फायदे हो सकते हैं किसी ट्रांसजेनिक क्रॉप के। सबसे पहला एडवांटेज है पेस्ट रेजिस्टेंट होगा, जैसा कि मैंने देखा पेस्ट मर जाएगा तो क्यों खाएगा। टॉलरेंस, काफ़ी ज़्यादा टॉलरेटिंग होगा। एबायोटिक स्ट्रेस, जैसे कि बहुत सारे, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ रहा है, थोड़ा बहुत पानी तंगी है तो तुरंत ख़राब नहीं होगा। Reduction of post harvest losses, जब आप इसको काट लोगे तो इसकी लाइफ लंबी होगी, ऐसा नहीं है कि दो दिन आपने रखा, महीने भर रखा और ये ख़राब हो जाए। प्रिवेंशन ऑफ अर्ली एग्जॉशन, बहुत जल्दी जो फर्टिलिटी ऑफ सॉइल लॉस्ट हो जाती है कई सारे पेड़ उगाने से, वो नहीं होगी। न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ जाएगी, कई सारे, जैसे आपने गोल्डन राइस के बारे में सुना होगा, काफ़ी ज़्यादा विटामिन ए रिच होता है, तो वो हमने उसके अंदर क्वालिटी डाली है, इन जनरल नहीं थी। हर्बिसाइड रेजिस्टेंस, कई सारे हर्बिसाइड है प्लांट को नुकसान पहुंचाते हैं, उनसे रेजिस्टेंट होगा। अल्टरनेटिव रिसोर्स टू इंडस्ट्रीज, कई सारे, अब ऑब्वियस सी बात है इंडस्ट्रीज के लिए ये रिसोर्स की तरह काम कर सकता है। और डिजीज रेजिस्टेंस, बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जिनसे ये प्लांट रेजिस्टेंट होगा, क्योंकि आपने देखा ना डिजीज रेजिस्टेंट मेलोडीजाइम में करवाया था, पेस्ट रेजिस्टेंट करवाया था। डिसएडवांटेज, नुकसान क्या क्या हो सकता है। एनवायरमेंटल हैजार्ड, कैसे अन-, Unintended harm to another organism. जैसे कि मान लीजिए कोई दूसरा इंसेक्ट है जो हमारे फ़ायदे का, उसको नुकसान हो गया तो, मान लो अर्थवॉर्म को नुकसान हो गया तो, तो वो तो हमारे ही को नुकसान है ना। इफेक्टिव ऑफ पेस्टिसाइड्स, जो इफेक्टिवनेस पेस्टिसाइड की होती है उसको कम कर देगा। Gene transfer to non target species, अब जो जीन ट्रांसफर्ड किया है अब नॉन टारगेट स्पीशीज से आप कैसे टैकल करोगे, या फिर नॉन टारगेट स्पीशीज है उनको नुकसान हुआ तो फिर कैसे टैकल करोगे, ये प्रॉब्लम्स है। ह्यूमन हेल्थ रिस्क, एलर्जीज हो सकती हैं, कैंसर हो सकता है। आपने सुना होगा बीटी कॉटन और बीटी ब्रिंजल आया भी था, लेकिन बीटी ब्रिंजल ने काफ़ी ज़्यादा बीमारियां कॉज कर दी थी लोगों को। Effect on bacteria of alimentary canal, हमारे एलिमेंट्री कैनाल में काफ़ी अच्छे अच्छे बैक्टीरिया रहते हैं, उनको नुकसान हुआ तो। इकोनॉमिक कंसर्न, काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकली महंगा भी ये हो सकता है। नेक्स्ट क्लास में हम ट्रांसजेनिक माइक्रोब के बारे में पढ़ेंगे। आई होप आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन। जब मैंने बात की थी कि जो biotechnology है उसके एप्लीकेशन बहुत ज़्यादा वास्ट हैं और हेल्थ इंडस्ट्री में इसके एप्लीकेशन तो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसी के कंट्रीब्यूशन से हमने बनाया जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, यानी कि वो इंसुलिन जो हमने जेनेटिकली बायोटेक्नोलॉजी इन सारी चीज़ों को इन्वॉल्व करके जीन्स में मैनिपुलेशन करके बनाया है। सवाल ये उठता है इसकी ज़रूरत क्या है। पहली बात, इसकी ज़रूरत इसलिए है क्योंकि हम अभी तक क्या कर रहे थे, जिसको इंसुलिन चाहिए थी, ऑब्वियस सी बात है जो लोग हैं जिनको डायबिटीज़ है, जिनको इंसुलिन की ज़रूरत है, उनकी तादाद बढ़ती जा रही है, उनकी पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है। अब हमको इतना ज़्यादा इंसुलिन चाहिए, हम अभी तक क्या कर रहे थे, हम अदर एनिमल्स को स्लॉटर करके उनका इंसुलिन निकाल रहे थे, लेकिन वो इंसुलिन कई सारी टाइप की एलर्जी भी कर रहा था। तो एक तो इंक्रीजिंग डिमांड, ऊपर से जो ऑलरेडी हमारे पास ऑप्शन है वो उतना अच्छा नहीं है, तो इसीलिए हमें इस इंसुलिन की ज़रूरत पड़ी है। इसके बेसिक कॉन्सेप्ट से स्टार्ट करते हैं। इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो एक्चुअली में यहाँ से चालू होता है, जहाँ पे हम बात करते हैं ट्रांसजेनिक माइक्रोब्स की। Now what is a transgenic microbe? ठीक है, एक ट्रांसजेनिक माइक्रोब वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जिसका हमने अपने फायदे के लिए यूज किया है। और आसान भाषा में अगर मैं बोलूं तो suppose if we talk about a bacteria, <clears throat> कुछ भी हो सकता है, आपने अलगी ले लिया हो, आपने फंजाई ले लिया हो, आपने कुछ और ले लिया हो, प्रोटोजोआ एक्स वाई जेड। इसके पास बैक्टीरिया मोस्ट सिंपल एग्जांपल है, इसके पास एक इसका जेनेटिक मटेरियल है जो हमारे किसी खास काम का नहीं है। हमारे लिए जो इंटरेस्टिंग चीज़ है वो ये कि इसके पास प्लाज्मिड भी है। इसके पास क्या है? प्लाज्मिड है। हमको क्या करना है, इसके प्लाज्मिड का एक टुकड़ा काटना है और जेनेटिक इंजीनियरिंग बायोटेक्नोलॉजी की मदद से हमारा जो यूज का पीस है वो इसकी जगह लगाना है। इतनी चीज समझ में आई? तो हम हमेशा क्या करते हैं, प्लाज्मिड लेते हैं, प्लाज्मिड का ये वाला जो फालतू हिस्सा जो हमारे काम का नहीं है वो हमने निकाला, या कोई बीमारी कर रहा होगा उसको हमने निकाला, और ये जो हमारे काम का है वो हमने उसमें अटैच कर दिया। तो ये बेसिक तरीका है। ये जिस भी माइक्रोब में किया जाएगा उसे ट्रांसजेनिक, यानी कि जिसके जीन्स को बदल दिया गया हो, ट्रांसजेनिक माइक्रोब, माइक्रोब जिसके genes has been reduced during recombinant DNA technology, जिसके जीन्स को हमने कम कर दिया, दिख रहा है ना, ये जीन्स को हमने हटा दिया अपना। नेक्स्ट, इसका यूज कहाँ कहाँ हो सकता है? Living factory, production in plants, sorry proteins, protein production में हो सकता है बहुत सारे, कई सारे, जैसे इंसुलिन क्या है, प्रोटीन ही तो है, तो प्रोटीन प्रोडक्शन में हो रहा है। एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन में हो सकता है, amino acid of fuel, paper industry, और बहुत सारी वैक्सीन्स बनाने के लिए, क्योंकि मैंने बताया था हेल्थ, हेल्थ के लिए सबसे ज़्यादा यूज होता है। बहुत सारे माइक्रोब्स के काम हो सकते हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम ज़रा इंसुलिन के बारे में कुछ बेसिक फंडे समझते हैं। तो अभी तक हमको ये समझ में आया कि हमें जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन की ज़रूरत क्यों पड़ी और कैसे पड़ी। अब ज़रा हम इसके स्ट्रक्चर्स की डिटेल्स को देखते हैं। स्ट्रक्चर की जब डिटेल आपको दिखेंगी, पहले आपको इंसुलिन के बारे में बेसिक डिटेल्स पता होनी चाहिए। जैसे कि इंसुलिन हार्मोन जो है कहाँ से रिलीज होता है, पेनक्रियाज से। सेकंड चीज, पेनक्रियाज में भी दो तरह के सेल होते हैं, तो बीटा सेल्स ऑफ लैंगरहैंस, ठीक है ना, आप किस में बोलते हो, islets of Langerhans. Islets of Langerhans के अलग-अलग टाइप के सेल है, तो उसके बीटा सेल्स है। एक और इंपॉर्टेंट बात कि इंसुलिन बनाने का, इंसुलिन फॉर्म करने का जो जीन है वो क्रोमोसोम नंबर 11 पे होता है। तो ये कुछ बेसिक डिटेल जो आपको पता होनी चाहिए इंसुलिन के बारे में। नाउ इंपॉर्टेंट चीज, इंसुलिन एक्चुअली में जो रिलीज होता है वो एक प्रो इंसुलिन फॉर्म में रिलीज होता है। प्रो इंसुलिन का मतलब क्या है, इंसुलिन हार्मोन है, प्रो इंसुलिन ऑब्वियस सी बात है ये क्या है, एक pro hormone. Now what is a pro hormone? Pro hormone को हमेशा एक्टिव मैच्योर फॉर्म में आने की जरूरत होती है, वो जिस फॉर्म में रिलीज होता है उसमें यूटिलाइज नहीं हो सकता। जैसे कि इंसुलिन की बात करूं, इंसुलिन भी इमेच्योर या फिर प्रो इंसुलिन की तरह रिलीज होता है, इसको भी एक्टिवेट होने की जरूरत है। तो एक्टिवेट कैसे होगा? आपने ध्यान दिया होगा जो मैच्योर इंसुलिन होता है उसमें दो चेन होती है, ए चेन और बी चेन, जो डाइसल्फाइड ब्रिज की मदद से जुड़ी होती है। मैच्योर इंसुलिन में कभी भी ये वाला पोर्शन नहीं होता है। अब आपको समझ में आया कि अगर सी पेप्टाइड प्रेजेंट है, अगर सी पेप्टाइड प्रेजेंट है मतलब ये कैसा इंसुलिन है, इमेच्योर इंसुलिन है, प्रो इंसुलिन है, इसको अभी एक्टिवेट करना बचा है। तो ये आपने कुछ बेसिक डिटेल समझी इंसुलिन के स्ट्रक्चर के बारे में। नाउ अब मैं ज़रा आपको वो तरीका बताता हूं जिसकी मदद से आप जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन बनाने वाले हैं। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ही सिंपल सी बात है। अभी तक मैंने पहले आपको बताया कि हम ट्रांसजेनिक माइक्रोब को क्या यूज़ कर रहे हैं, दूसरा मैंने इंसुलिन का स्ट्रक्चर समझाया। इंसुलिन का स्ट्रक्चर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अभी समझ आएगा क्यों। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि हम किस प्रोसेस से, किस तरीके से ट्रांसजेनिक इंसुलिन बनाते हैं, या फिर सॉरी अगर ज़्यादा बेटर लैंग्वेज बोलूँ तो किस प्रोसेस से हम जो हमारे डिजायर्ड इंसुलिन है, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन है, उसको कैसे बनाते हैं। देखो ध्यान से सुनना, ये बैक्टीरिया है, अगेन मैंने बताया था ना इसका प्लाज्मिड यूज़ करेंगे, तो इसके प्लाज्मिड का इतना पोर्शन मैंने काट दिया, तो अब ये कैसा दिखेगा, ऐसा प्लाज्मिड। और ये रहा वो जीन ऑफ इंटरेस्ट। ये जीन ऑफ इंटरेस्ट मतलब यही इंसुलिन बनाने का इंफॉर्मेशन रखता है, यही वाला जीन। तो ये ऐसा दिखेगा। अब मैंने इसको और इसको ज्वाइन कर दिया तो ये कुछ ऐसा दिख रहा है। ये वाला जो पोर्शन है ना, ये आपको ये दिख रहा है, ये रहा। ये वही ह्यूमन सेल का जिसको जिसको डायबिटीज है या जो डोनर है, डोनर का मैंने वही जीन जो इंसुलिन बनाने की इंफॉर्मेशन रखता है वो मैंने यहाँ निकाल के इससे अटैच कर दिया। अब इसकी मदद से मैंने इसको दोबारा ट्रांसफर कर दिया। अब इसकी मदद से मैं बहुत सारा इंसुलिन प्रोडक्शन करूंगा, बहुत सारा इंसुलिन जो है उसको फिर मैं यूज करूंगा अलग-अलग लोगों में इंसुलिन बांटने के लिए या इंसुलिन का यूज करने के लिए। ये चीज समझ में आई ना, ये प्रोसेस पूरी अच्छे से समझ में आई। यही जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन की बेसिक सी और सिंपल सी प्रोसेस है। एक सवाल आप पूछ रहे होंगे कि सर क्यों हम, हम बैक्टीरिया से ही डायरेक्ट पूरा का पूरा इंसुलिन बना ले, क्या ज़रूरत है हमको बार-बार इस तरह से कि ह्यूमन सेल से जीन निकाल रहे हैं, क्यों ना हम बैक्टीरिया जो सेल है उसी से मैच्योर इंसुलिन प्रोड्यूस कर दे। ये भी तो कर सकते हैं, नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बैक्टीरिया से, बैक्टीरिया से हम डायरेक्ट इंसुलिन क्यों नहीं निकाल सकते? मत भूलो कि जो भी प्रोटीन बैक्टीरिया बनाएगा उसमें एक्सॉन और इंट्रॉन दोनों होते हैं। जब मैंने आपको प्रोसेस बताई थी, जब मैंने आपको पूरी प्रोसेस पढ़ाई थी ट्रांसलेशन की, तब मैंने बताया था कि एक्चुअली में बैक्टीरिया में इंट्रॉन्स और एक्सॉन्स दोनों होते हैं। यानी कि जो प्रोटीन बनता है बैक्टीरिया का उसमें काम के पोर्शन भी होते हैं, मान लो इतना पोर्शन एक्सॉन है हमारे काम का है, और जो वेस्ट होता है इंट्रॉन वो भी प्रेजेंट होता है। लेकिन जो ह्यूमन सेल हैं, ह्यूमन सेल हमेशा कैसा प्रोटीन प्रोड्यूस करते हैं? सिर्फ काम का, पूरे जिसमें सिर्फ और सिर्फ एक्सॉन्स होते हैं। ये चीज़ समझ में आई ना? तो ये फर्क होता है, इसलिए हम बैक्टीरिया सेल से पूरा का पूरा insulin production direct mature form में नहीं करवा सकते। एक और अगला सवाल, एक क्वेश्चन है आपका, सेम यही एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है कि हम क्यों उसको मैच्योर फॉर्म में डिराइव नहीं कर सकते। हम उसको मैच्योर फॉर्म में इसीलिए डिराइव नहीं कर सकते क्योंकि हमें जो भी प्रोटीन हम बना रहे हैं वो एक्चुअली में जिस तरीके से जो मेथड हमने यूज़ किया उससे हम सिर्फ एक जो इंसुलिन है जो नॉर्मल प्रो इंसुलिन के फॉर्म में है उसी में डिराइव कर पाते हैं, जो मैच्योर फॉर्म है उसमें डिराइव नहीं कर पाते। तो क्या हुआ था, ये जो प्रोसेस है ये एक कंपनी है Eli Lilly in the year 1983, 1983 में एक कंपनी है एली लिली, अमेरिकन कंपनी है, इसने इसी तरह से इंसुलिन प्रोडक्शन का काम किया था। लेकिन कैसे, जरा ध्यान से समझना। इसने एक्चुअली में दो बैक्टीरिया लिए, इस कंपनी ने दो बैक्टीरिया लिए। एक बैक्टीरिया से इसने ए चेन प्रोड्यूस करवाई और दूसरे बैक्टीरिया से इसने बी चेन प्रोड्यूस करवाई और बॉडी के ही बाहर दोनों बैक्टीरिया की, दोनों को डाइसल्फाइड ब्रिज से जोड़ दिया। तो ये तरीका था इनका इंसुलिन प्रोडक्शन करवाने का। तो ये आपको समझ में आया ना, इंसुलिन के बारे में सारी डिटेल्स यहाँ पे कवर हो रही है। मैं बस आपको एक बार ये बेसिक चीज़ें बता देता हूँ। ये वो स्टेप्स हैं जो फॉलो की जाती हैं during production of genetically engineered insulin. Again ये सिंपल वही चीज़, डीएनए सेगमेंट किसी भी डोनर का, मैंने वो डायग्राम दिखाया था ना, डोनर का डीएनए सेगमेंट, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाना कैसे बनेगा, प्लाज्मिड लिया बैक्टीरिया का, डोनर का डीएनए लगा दिया, recombinant DNA. Production of multiple copies of recombinant DNA, यानी कि जो इंसुलिन बना रहा है उसकी कॉपी बनाना। नेक्स्ट, जो डीएनए है, जो हमने रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाया वो होस्ट के अंदर इंट्रोड्यूस करना। और लास्ट स्टेप, ट्रांसफॉर्म्ड जो सेल है उसको देखना है कि वो काम कर रहा है बॉडी के अंदर जाके या फिर नहीं कर रहा है। तो this is all about genetically engineered insulin. I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। बहुत सिंपल है और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar. Welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे another important topic that is gene therapy. अगर मैं इस चैप्टर की बात करूं तो इस चैप्टर में जितने भी सब टॉपिक्स दिए हैं, जीन थेरेपी हो गया, चाहे आपका इंसुलिन हो गया, चाहे आपका टीआई प्लाज्मिड हो गया, सबके ऊपर क्वेश्चंस आते हैं और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये। इस ये बे, बेशक छोटा टॉपिक है, छोटा चैप्टर है, लेकिन इसको छोड़ना नहीं है। जीन थेरेपी की बात करूं, व्हाट इज जीन थेरेपी? आपको पता है कई सारी बीमारियां जेनेटिक डिफेक्ट की वजह से होती हैं। कई बार एक छोटा सा जीन डिफेक्ट होता है और उसकी वजह से आपको बीमारी, बहुत सीरियस डिसऑर्डर, जानलेवा बीमारियां हो सकती हैं। नाउ जीन थेरेपी भी वही है। मैं क्या करूंगा, एक फॉल्टी जीन जो है, जैसे कि अगर मैं क्रोमोसोम बनाने का काम करूं यहाँ पे, तो मान के चलिए ये वाला जो जीन है ये खराब है, इसमें कुछ डिफेक्ट है। तो मैं क्या करने वाला हूं, इस वाले डिफेक्टिव जीन को हटा के जो दूसरा फंक्शनल जीन है, जो अच्छा वाला जीन है, उसको इसकी जगह इंसर्ट कर दूंगा। बहुत सिंपल सी चीज है, दिस इज जीन थेरेपी। तो हम क्या करें, technique of genetic engineering to replace a faulty gene. Faulty मतलब जिसमें बीमारी है, उसको नॉर्मल हेल्दी फंक्शनल जीन से हम रिप्लेस कर देंगे। एक बेसिक आइडिया बताता हूं कि जनरली जेनेटिक डिसऑर्डर होते किस टाइप के और क्या करते हैं। अगर इस जीन में दिक्कत है तो इससे जो भी एंजाइम बनने वाला था, क्योंकि एट लास्ट क्या बनते हैं जीन से, एंजाइम्स, तो इससे जो भी एंजाइम बनने वाला था वो बॉडी में नहीं बनेगा और उस एंजाइम के ना बनने से बीमारियां होंगी। एग्जाम्पल सिस्टिक फाइब्रोसिस, जैसे कि आपने देखा, ठीक है ना, मस्कुलर डिस्ट्रोफी। तो जरा हम इस चीज को अच्छे से समझते हैं। साइंटिस्ट ने क्या किया, उन्होंने कुछ इस तरह के डिसऑर्डर आइडेंटिफाई किए और कोशिश की क्यों ना ऐसे जेनेटिक डिसऑर्डर्स को हम जेनेटिक थेरेपी की मदद से, जीन थेरेपी की मदद से ट्रीट कर दें। तो देखो, कुछ ऐसी बीमारियां हैं जो उनके दिमाग में आई, ठीक है।
सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी, जिसमें इम्यूनोडेफिशिएंसी होती है, ठीक है, इसको अभी पढ़ना ही है तो इसको अच्छे से समझें। सिस्टिक फाइब्रोसिस, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, आपने देखा होगा ये सारे के सारे जेनेटिक डिफेक्ट हैं, सिंगल जीन में चेंज आने की वजह से होते हैं। तो ज़रा इसको ध्यान से समझते हैं। एक्चुअली में क्या हुआ था, एक चार साल की बच्ची थी, उसके ऊपर सबसे पहले ये एक्सपेरिमेंट किया गया था। ये चार साल की बच्ची नाइनटीन नाइंटी की बात है, ठीक है ना, ये फर्स्ट अटेम्प्ट था फॉर ये जीन थेरेपी के लिए। अब क्या होता है, सीवियर कंबाइंड इम्यूनोडेफिशिएंसी एक एंजाइम होता है जो बॉडी के लिए बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, एडीए, एडिनोसिन डीएमिनेज। अब ये जो एंजाइम है, ऑब्वियस सी बात है, जो जीन था जो इस एंजाइम को बनाने के लिए रेस्पॉन्सिबल था वो फॉल्टी था। फॉल्टी मतलब या तो बना नहीं पा रहा था और या तो वो एब्सेंट था। ये चीज़ समझ में आई ना। तो अब ये एंजाइम प्रोड्यूस नहीं हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या हुआ, हमारा इम्यून सिस्टम बहुत ज़्यादा वीक हो जाता है। तो हमने क्या किया, ये चार साल की बच्ची के ऊपर इन द ईयर नाइनटीन नाइंटी पहली बार ट्राई किया जीन थेरेपी की मदद से इस बच्चे को ठीक करना। तो देखो प्रोसेस क्या अपनाई गई, ये थी वो प्रोसेस। बहुत सिंपल है, एक बार में समझ में आने वाली है, बहुत ध्यान से सुनना। हमने क्या किया, जो इसका जो बोन मैरो था, क्योंकि देखो अभी तक हमको इसको परमानेंट इलाज देना ही देना है, अगर इसको परमानेंट इलाज नहीं देंगे तो ये बेचारी बच्ची ठीक से जिंदा भी नहीं रह पाएगी, वरना हमेशा दवाइयों के भरोसे रहना पड़ेगा। दवाई भी कैसी, दो थेरेपीज हैं जो एनसीईआरटी में डिस्कस की गई हैं। पहला है एंजाइम रिप्लेसमेंट, पहला क्या है, एंजाइम रिप्लेसमेंट। और एंजाइम रिप्लेसमेंट में क्या होगा कि इसको जो सीडीए है, इसको ये एंजाइम हम किसी भी तरीके से इसकी बॉडी में डालते रहेंगे। और दूसरा ये बोन मैरो ट्रांसप्लांट का तरीका है, ठीक है ना। तो ये एनसीईआरटी में डिस्क्राइब इसलिए बताना पड़ा। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने क्या किया, हमने बोन मैरो के जो डब्ल्यूबीसी, जो बेसिक सेल होते हैं जिनसे डब्ल्यूबीसी बन रहे हैं, हमने वो बेसिक सेल्स निकाले, ठीक है ना। जो स्ट्रोमल सेल हैं, जो स्टेम सेल हैं, जो आप नाम दो, स्टेम सेल सबसे क्लासी लगता है तो स्टेम सेल्स चालू करते हैं। इसके बोन मैरो में से हमने स्टेम सेल्स निकाले डब्ल्यूबीसी वाले, ठीक है ना, क्योंकि उन्हीं में डिफेक्ट था, डब्ल्यूबीसी रिस्पॉन्सिबल होता है हमारी बॉडी में इम्यूनिटी के लिए। हमने वो जो डब्ल्यूबीसी लिया उसका डीएनए देखा, ये रहा उसका डीएनए, ठीक है। हमने क्या किया कि जो gene of interest, gene of interest यहां पे कौन होता है, जीन ऑफ इंटरेस्ट यानी कि जिसके अंदर ये एडिनोसिन डी एमिनेज, ठीक है, ये शायद आपको क्लियर नहीं दिख रहा होगा, मैं एक बार क्लियर लिख देता हूं। हमारे जीन ऑफ इंटरेस्ट वो जीन है जो आगे चल के एडिनोसिन डी एमिनेज एंजाइम इस बॉडी के अंदर बनाएगा। ये जो चाइल्ड जिसके अंदर हम दे रहे हैं उस बॉडी के अंदर ये जाके ये एंजाइम बनाएगा। तो जीन ऑफ इंटरेस्ट कौन सा जीन है, समझ में आया? वो जीन है जो बॉडी के अंदर जाके एडीए एंजाइम बनाएगा और बच्चे की जो भी दिक्कत है उसको खत्म कर देगा। तो आपकी जो बुक में है वो एडिनोसिन डीएमिनेज सी डीएनए करके लिखा है। ये जो डीएनए है एक्चुअली में ये वाला डीएनए पोर्शन है जो फंक्शनल डीएनए इसमें दिखाया होगा ना, आपको दिख रहा होगा ये ऊपर का डीएनए बना हुआ है, ये बीच का बना हुआ है और ये एंड का। तो ये वही फंक्शनल डीएनए है जो इसमें इंसर्ट किया जाएगा। तो ये चीज़ समझ में आई। इंसर्ट करने के लिए ये जो मैंने वेक्टर का यूज किया है ये है रेट्रोवायरस। रेट्रोवायरस आपको याद होगा एचआईवी वाला, ये वही रेट्रोवायरस है और उसी की मदद से ऑब्वियस सी बात है उसको जो बीमार करने वाली प्रॉपर्टी है वो हमने निकाल ली और उसी की मदद से हमने इसके स्टेम सेल्स में ये फंक्शनिंग डीएनए डाल दिया। ये आपको दिख रहा होगा फंक्शनल डीएनए डाल दिया और उसकी बॉडी में दोबारा से इंसर्ट कर दिया। सेम काम अगर हम लेट एज में करेंगे तो हमें बार बार करना पड़ेगा और अगर सेम काम हम बच्ची के एम्ब्रियोनिक स्टेज या बहुत जल्दी कर दे तो उसको ज़िंदगी भर के लिए ये परमानेंट क्योर हो जाएगी। तो ये जीन थेरेपी का बेसिक है। जीन थेरेपी में अगर मैं बोलूँ आपको कुछ रिवाइज करके जाना है तो अगेन ये जो प्रोसेस है इसको रिवाइज करके जाना, मैं एक और बार बता देता हूँ बहुत शॉर्ट में। स्टेम सेल निकाले बॉडी के डब्ल्यूबीसी वाले, उस स्टेम सेल में अब ऑब्वियस सी बात है इसके अंदर वो जीन है नहीं, इसके अंदर वो जीन है नहीं, एब्सेंट है। कौन सा जीन? जो वो एंजाइम बनाने वाला था, एडीए एंजाइम। हमने क्या किया, रेट्रोवायरस की मदद से इस, इस सेल के अंदर वो इसके डीएनए के अंदर हमने वो डीएनए या जीन डाल दिया। कौन सा जीन? जो आ, बाहर का था एक्चुअली में, जिसमें ये आ, क्या बोलते हैं हम, जिसमें ये पावर थी, जिसमें ये कैपेबिलिटी थी कि वो एंजाइम बना सके, बनाने वो जो हमारा काम का एंजाइम था जो बन सके, तो ये वाला जो डीएनए है वो हमने इसके अंदर इंसर्ट किया और दोबारा से इसकी बॉडी में ये वाले सेल्स को हमने ट्रांसमिट कर दिया। बस इतना सा प्रोसेस है, इतनी सी बात है, आपको एक बार में समझ में आने वाली है, ज़्यादा टफ नहीं है, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। ये सारी चीज़ें मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। और इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। आई होप आपको ये टॉपिक पसंद आया होगा। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar, welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे तीन important topic. First is molecular diagnosis, another one is transgenic animals, फिर एप्लीकेशन ऑफ बायोटेक और आखिरी में एथिकल इश्यूज। सबसे पहले ये जितने भी लास्ट के टॉपिक हैं इनसे क्वेश्चंस काफ़ी रेयर पूछे गए हैं और इसी वजह से इन पे कोई बहुत ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। जो अभी तक का पोर्शन है वो अल्ट्रा इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब जो पोर्शन ये लास्ट लेक्चर जो पढ़ा रहा हूँ मैं ये ठीक ठाक इंपॉर्टेंट है, जहाँ से लोकलाइज क्वेश्चन कई बार पूछे गए हैं वो मैं बता दूंगा। Now what is molecular diagnosis. हम क्या कर रहे हैं, हम जेनेटिक इंजीनियरिंग की मदद से, डीएनए की मदद से हम जो बीमारियां हैं उनको पहले ही पता कर रहे हैं। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिनको बार-बार इन्वॉल्व किया गया है। Recombinant DNA technology, PCR, ultra ultra important PCR बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं इस पे। And ELISA, enzyme link immunosorbent assay, ये वो जगह है आफ्टर पीसीआर जिसके ऊपर बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं। पीसीआर एक्चुअली में न्यूअर टेक्निक है तो इस पे बनते हैं, एलिसा पुरानी टेक्निक है, पीसीआर से तो पुरानी, तो इसमें क्वेश्चन उतने ज़्यादा नहीं आते।
Molecular probe usual ना, what is a probe? Probe की डेफिनेशन कई बार पूछी गई है। तो प्रोब एक्चुअली में क्या होता है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को हम कभी भी किसी रेडियो आइसोटोप के ऊपर चिपका दें तो उसको हम प्रोब बोलेंगे। बहुत आसान तरीका है समझने का। रेडियो एक्टिव आइसोटोप यानी कि मान लो मैं कुछ भी नायलॉन वगैरह की शीट ले लूँ, कुछ भी एक्स वाई जेड, कुछ भी रेडियो एक्टिव, अ, शीट ले लूँ और उस शीट के ऊपर सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए मैंने इस तरह से लगा दिया, this is a probe. Probe का यूज़ हम कई बार जो पीसीआर टेक्निक हो गई या दूसरी टेक्निक जैसे कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग टेक्निक हो गई हाइब्रिडाइजेशन करवाने के लिए, तो बहुत सारी चीज़ों में इसका यूज़ होता रहता है। एलिसा बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा क्या जाता है इसका एंजाइम अल्कलाइन फॉस्फेटेज। एंजाइम का नाम बहुत बहुत बार पूछा गया है या फिर सिंपल इसकी जो फुल फॉर्म है वो पूछ लिया जाता है। प्रिंसिपल, एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन के प्रिंसिपल पे ये बेस्ड है। किस इंटरेक्शन पे? एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन पे डिपेंड करता है, उसके प्रिंसिपल पे बेस्ड है। ये एक्चुअली में क्या करता है, small amount of protein, protein यानी कि या तो एंटीजन को डिटेक्ट कर लेगा या तो एंटीबॉडी या उनके कॉम्प्लेक्स को डिटेक्ट कर लेगा। और ये इंपॉर्टेंट है कि इसका जो एंजाइम है परऑक्सीडेज या अल्कलाइन फॉस्फेटेज, अल्ट्रा इंपॉर्टेंट। ये वो तरीका है एलिसा करने का। कुछ डिफरेंट टाइप के एलिसा हैं, नॉट सो इंपॉर्टेंट। आप जब माइक्रोबायोलॉजी पढ़ोगे सेकंड ईयर एमबीबीएस में, आपको आसानी से ये सब पढ़ने को मिल जाएगा। Now what are transgenic animals? जैसे कि मैंने बताया था, ट्रांसजीन वर्ड का मतलब क्या होता है? ट्रांस मतलब चेंज कर देना। क्या चेंज कर रहे हैं? जीन्स को। ये वो एनिमल्स हैं जिनके हमने जीन्स अपनी मदद से चेंज किए हैं। चेंज करने का क्या मतलब? अगेन जो हमें टेस्ट करना था, टेस्ट करने के लिए हमने क्या किया, कुछ इन पे टेस्ट किया और उससे हमने इनके जीन्स को मैनिपुलेट किया, अपने जो फायदे की चीज़ है वो इनसे करवाई। तो क्या होता है, transgenic animals are animals which carry foreign genes. Foreign genes मतलब वो जीन्स जो हमने उनके अंदर इनपुट किए हैं, इंसर्ट किए हैं। Next, production of transgenic animals किस तरीके से होता है? The foreign genes are inserted into the, uh, animal with help of recombinant DNA technology, जो हम बहुत अच्छे से देख चुके हैं। अब ट्रांसजेनिक एनिमल्स को हम किस तरह से प्रोड्यूस करते हैं? पहला location, identification and separation of desired gene. जो हमें जीन उस एनिमल में इंसर्ट करना है पहले उसका ठीक से selection. Next, selection of proper vector. Generally virus होता है, लेकिन हम कोई भी अच्छा सा वेक्टर जो हमें तुरंत रिजल्ट दे वो वेक्टर चूज करते हैं। डिजायर जीन का कॉम्बिनेशन विद वेक्टर, यानी कि एक तरीके से रिकॉम्बिनेंट डीएनए बनाना। नेक्स्ट, उसको होस्ट में ट्रांसफर करना और उसके बाद इस चीज़ को देखना कि वो जो जीन अंदर गया है, वो जो, अ, डीएनए सेगमेंट अंदर हमने भेजा है वो प्रॉपर अपना फंक्शन कर रहा है या नहीं कर रहा है, ये देखना भी हमारा ही काम है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
स्टेप्स जो हैं बेसिक अगर आपको आइडिया है तो इतना काफ़ी है, आपको अलग से डरने की ज़रूरत नहीं है। ये वो तरीका है, ये हमारा ह्यूमन जीन ऑफ इंटरेस्ट। हमने जो अब ये जो, अ, डोनर एग है, क्या है, हम एक्चुअली में क्या कर रहे हैं, इस, हम इस प्रोसेस में एक ऐसी गोट प्रोड्यूस कर रहे हैं जो बकरी जिसके अंदर सारे विटामिन्स वाला दूध प्रोड्यूस होता हो। तो ये रहा वो जीन विटामिन्स बनाने वाला, हमने ये लिया एग और उस एग में ये वाला जीन इंसर्ट कर दिया। फिर ट्रांसजेनिक गोट बनाई। ये जो ट्रांसजेनिक गोट है वो मिल्क प्रोड्यूस करेगी और उस मिल्क में पूरा ग्रोथ हार्मोन, मल्टीविटामिन्स, जितनी भी चीज़ें हमको जो भी डिजायर चाहिए था, जो भी हमने जिसका जीन डाला है वो हमको वहाँ प्रोडक्ट मिल जाएगा। ये तरीका है। नाउ एप्लीकेशंस की अगर मैं बात करूँ जेनेटिक इंजीनियरिंग के तो बहुत सारे हैं। फर्स्ट टॉकिंग अबाउट मॉलिक्यूलर एनालिसिस, किसी भी डिजीज़ को अगर हमें एनालिसिस करना है। दूसरा protein production of protein, insulin जैसे कि हमने बनाया था, लैब डायग्नोसिस में आगे हेल्प कर सकता है। जीन थेरेपी हमने एग्जांपल के साथ देखा। Parental diagnosis of the disease, parental मतलब जैसे कि जो एम्ब्रियो है उसी में कोई बीमारी हम पता कर लें। एप्लीकेशन ऑफ फॉरेंसिक मेडिसिन, कई सारे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग है जिससे कि आप जो, अ, कातिल है उसको पकड़ सकते हो, पैटर्निटी टेस्टिंग कर सकते हो। एग्रीकल्चर एप्लीकेशन आपने देखा ही था, pest resistant plant, insect resistant. Industrial application health से भी हो सकता है, फूड इंडस्ट्री से भी हो सकता है, प्रोटीन जो प्रोड्यूस कर सकते हैं उनसे हेल्प मिल सकती है। एप्लीकेशन टू एनिमल्स, एनिमल को बहुत सारा, अब हम क्या कर सकते हैं, एनिमल की मदद से बहुत सारे अलग-अलग टाइप के वैक्सीन बना सकते हैं। और एवोल्यूशन, एवोल्यूशन भी हम आगे पता कर सकते हैं इस मदद से कि आगे के जीन्स जो आने वाले हैं वो कैसे होंगे, प्लस हम उनमें चेंजेस भी कर सकते हैं। एथिकल इशू मतलब वो इशू हैं जो एक्चुअली में, अ, सोसाइटी की तरफ से रेज होते हैं। Conduct by which community regulate the its behaviour and decide to which activity is legalise और नॉट। सबसे पहला इसके लिए हमने एक कमेटी बनाई, जेनेटिकली इंजीनियर्ड अप्रूवल कमेटी, इसका फुल फॉर्म पूछा जाता है, इंडियन गवर्नमेंट ने बनाई है और इसमें कुछ भी खास नहीं है। इंपॉर्टेंट लाइन ये है कि यही वो कमेटी है जो डिसाइड करेगी कोई भी जेनेटिक प्रोडक्ट है वो मार्केट में आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा एक डायग्राम देखने को मिला था। ना व्हाट इज बायोपेटेंट? आपने कभी भी कोई चीज़ बनाई हो, इन्वेंट की हो, आप क्या करते हो, उसकी पेटेंसी ले लेते हो कि ये चीज़ मैंने बनाई ताकि उसको कोई चुराए ना। Biopatency is the right granted by the government. Government ने बोला है कि हाँ आपका इस पे हक है फॉर कमर्शियल यूज, आप उसका कमर्शियल यूज आराम से कर सकते हो। बायोपायरेसी सेम, आपने किसी का चुरा लिया। सम ऑर्गेन, ऑर्गेना, जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं और मल्टीनेशनल कंपनी है वो exploit the patent biological resources और bio resources of other nation without proper authorization from the countries और कंसर्न्ड पर्सन्स। यानी कि जो, जैसे आप ये मान के चलिए आपकी साइकिल है, ठीक है, आपका दोस्त है बिना पूछे उठा के ले गया, चलाने लगा, ये क्या है, बायोपायरेसी, चुरा के ले गया है। तो ये वही चीज़ है। एक्चुअली में क्या है, कई सारे ऐसे ऑर्गेनाइजेशन, मल्टीनेशनल कंपनी है जो बिना किसी से परमिशन लिए, ऑथराइजेशन लिए उसके प्रोडक्ट को यूज़ करते हैं अपना बता के।
एग्जाम्पल दिया हुआ है अमेरिका का कि बासमती राइस उन्होंने चुरा लिया था। बहुत सारी चीज़ें चुराने की कोशिश की है, जिनमें से एक छोटी सी बात है ये। आपने नीम का बहुत सारा केस सुना होगा, आपने टर्मरिक का केस सुना होगा, जहाँ पे लोग पेटेंसी बताने लगते हैं कि नहीं ये जो प्लांट है वो हमारा नेटिव है तो हम इस पर पूरा हक रखते हैं। तो ये सब सारी चीज़ें हैं वो उठती रहती हैं। आई होप आपको ये पूरा समझ आया होगा। ये यहाँ पे टॉपिक ख़त्म होता है। आई होप आपको ये पूरा चैप्टर समझ आया होगा। अगर समझ आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you. Hi, my name is Ashish Parashar. Welcome to Magnet Brains. इस लेक्चर में हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, that is biotech and its application. Biotechnology के एप्लीकेशंस की अगर मैं बात करूं तो बहुत ही ज़्यादा वाइड वैरायटी के एप्लीकेशन हैं, जैसे कि डायग्नोस्टिक्स में। तो अगर बहुत सारी बीमारियां हैं उनको जो डायग्नोसिस है उसमें काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है बायोटेक्नोलॉजिकल टेक्निक्स का। For example polymerase chain reaction जो मैंने आपको बताया था वो बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और काफ़ी सारी बीमारियां उससे डिटेक्ट की जा सकती हैं। Genetically modified crop for agriculture. अब आपने देखा था जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया था तो वो एक्चुअली में सबसे बड़ा जो रीज़न था उसके पीछे यही थे कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गन क्रॉप्स जो हैं उनका यूज़ किया गया था, हाइब्रिड वेराइटीज़ का यूज़ किया गया था। और प्लस हम ये भी कर सकते हैं कि एग्रीकल्चर में जो क्रॉप्स हैं उनको कुछ इस तरह से ग्रो करें कि एक ही फूड खा के हमको मैक्सिमम विटामिन और मिनरल्स सारे मिल जाएं जो उसमें ऑलरेडी प्रेजेंट नेचुरली नहीं थे। प्रोसेस्ड फूड, काफ़ी सारे ऐसे मटेरियल्स हैं उनको हम फूड की तरह यूज़ सक-, यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको हम एज अ फूड आगे यूज़ कर सकते हैं। बायो रेमेडीज़, बायो रेमेडीज़ में हम क्या कर सकते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनको बायो रेमेडीज़ में इंक्लूड किया जा सकता है। प्लस हेल्थ सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जहाँ पे सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बायोटेक्नोलॉजी का किया जा सकता है और आज हो भी रहा है, जिसमें ट्रीटमेंट भी हो गया जो मैं आगे पढ़ाऊँगा। प्लस कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे इंपॉर्टेंस के लिए, जैसे इंसुलिन प्रोडक्शन हो गया। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिनका अल्ट्रा अल्ट्रा यूज़ होता है और बहुत ज़्यादा वाइड लेवल पे यूज़ होता है। वेस्ट ट्रीटमेंट में हम यूज़ कर सकते हैं, काफ़ी सारे जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म हैं जो हमारे वेस्ट ट्रीटमेंट में काफ़ी मदद कर सकते हैं। एनर्जी प्रोडक्शन में मदद की जा सकती है। एनर्जी प्रोड्यूस करने के काफ़ी अलग-अलग टाइप के तरीके होते हैं, वहाँ पे हम बायोटेक्नोलॉजी का यूज़ कर सकते हैं। ये अलग-अलग वो सेक्टर हैं, कितना परसेंट कहाँ पे यूज़ हो रहा है, जिसमें आप देखोगे हेल्थ में सबसे ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है बायोटेक्नोलॉजी और उनकी प्रोसेस का। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो रिसर्च एरिया, जिसके अंदर बायोटेक्नोलॉजी को रिसर्च एरिया जो है, कुछ डिफाइंड रिसर्च एरियाज हैं, जैसे कैटलिस्ट। तो एक्चुअली में क्या करना है, बायोटेक का जो रिसर्च एरिया है कि हमको एक ऐसा कैटलिस्ट प्रोड्यूस करना है। कैटलिस्ट का क्या काम होता है, रिएक्शन को फास्ट कर देना। तो हमको एक ऐसा कैटलिस्ट प्रोवाइड करना है जो बेस्ट हो in the form of improved organism. Actually में क्या है, एक ऑर्गेनिज्म जो बायोटेक की मदद से हमने प्रोड्यूस किया है, ठीक है ना, इस ऑर्गेनिज्म को हमने बायोटेक्नोलॉजी की मदद से प्रोड्यूस किया है। तो ये क्या है, ये कैटलिस्ट है। जो भी एक्स वाई जेड, जैसे कि हम इससे इंसुलिन बनवा रहे हैं, तो इंसुलिन बनाना बहुत फास्ट करे और बहुत ज़्यादा करे तो हमारा ही फ़ायदा है।
दूसरा ऑप्टिमम कंडीशन। अब ऐसा नहीं होना चाहिए कि ये तो एकदम सही है लेकिन इसको जिस बॉडी में भेजा जा रहा है वहाँ हम इसको मैनेज ही ना कर पाए और ये जाके काम ही ना कर पाए ठीक से। तो हमको ऑप्टिमम कंडीशंस का भी ध्यान रखना है ताकि ये कैटलिस्ट सबसे अच्छी तरीके से अच्छे तरीके से परफॉर्म करे। डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग यानी कि एक तरीके से लास्ट स्टेज होती है जहाँ पे फिनिशिंग, फिटिंग और ये सारी चीज़ें होती हैं। ना what is finishing and fitting, यानी कि वो लास्ट प्रोसेस जिसके बाद हम इसको प्रोडक्ट को मार्केट में उतारने वाले होते हैं। तो कुछ बेसिक चीज़ें रहती हैं, प्योरीफाई करना रहता है प्रोटीन को, ऑर्गेनिक कंपाउंड को, तो उसको हम डाउनस्ट्रीम प्रोसेसिंग में इंक्लूड करते हैं। नेक्स्ट एप्लीकेशन अगर मैं बात करूं एग्रीकल्चर फील्ड में, तो एग्रीकल्चर फील्ड में तो बहुत ही ज़्यादा एप्लीकेशंस हैं। फॉर एग्जांपल एग्रोकेमिकल बेस्ड। तो पहले एक्चुअली में क्या होता था, एग्रीकल्चर फर्टिलाइज़र डाला, ख़त्म, उसके बाद हमारे जो जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वहीं ख़त्म हो जाती थी। तो ये कन्वेंशनल टेक्निक है। Organic agriculture and organic farming, अब हम क्या करेंगे, ऑर्गेनिक जो प्रोडक्ट्स हैं उनका यूज़ करेंगे और उसमें हम बायोटेक की मदद ले सकते हैं। ऐसी ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस करवाया जाए, मैन्योर वगैरह से मदद से हम जो एग्रीकल्चर है उसको काफ़ी ज़्यादा ऑर्गेनिक तरीके से बढ़ा सकते हैं। लास्ट, जब हम ट्रांसजेनिक प्लांट्स को प्रोड्यूस करना चालू करते हैं, ऐसे प्लांट्स जो जेनेटिकली इंजीनियर्ड हों उनको हम प्रोड्यूस करना चालू कर दें, इनका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जो ट्रांसजेनिक प्लांट्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा सुपीरियर और फ़ायदेमंद होते हैं। तो इनको जो है, इनको मैं डिटेल में पढ़ाऊँगा कि क्यों ट्रांसजेनिक प्लांट फ़ायदा देते हैं, क्या उनके बेनिफिट हो सकते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। तो ये इंट्रोडक्शन वीडियो था, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसको ज़रूर लाइक करें। Thank you.